दोस्तों नमस्कार, मैं हूं सुशील और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel e panchayat digital panchayat. हमारे आज के इस वीडियो में हम PFMS यानी कि पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम के पोर्टल पर पीपीए जनरेट करना सीखेंगे। पीपीए यानी कि प्रिंट Payment Advice। तो इसके लिए सबसे पहले ऑपरेटर या मेकर के आईडी से हमें लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद एक्सपेंडिचर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। एक्सपेंडिचर वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ऐड न्यू का एक ऑप्शन आपको दिखेगा, उस ऐड न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ऐड न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आपके सामने इस तरह से पेज ओपन होकर के आता है। यहाँ पर आपको स्कीम सिलेक्ट करना होता है। अकाउंट ऑटोमेटिक आपके पास उससे लिंक्ड अकाउंट आ जाएगा। एक्सपेंडिचर डन फॉर में वेंडर सेलेक्ट करना है, देन सेलेक्ट वेंडर पर क्लिक करना है और जिस वेंडर को आपको पेमेंट करना है उस वेंडर को आप सेलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट है आपको letter number oblique office order number का, यह मैंडेटरी है, इससे डालना ज़रूरी है। देन इसके बाद उस ऑर्डर का कॉपी स्कैन करके और अपलोड कर देंगे। नेक्स्ट है selection sanction date. Sanction date में उस लेटर या ऑफिस ऑर्डर का डेट डालेंगे। टोटल अमाउंट वाले कॉलम में आपको जितना अमाउंट एक्सपेंड करना है, जितना rashi खर्च करना है, पेमेंट करना है, उस अमाउंट को डालेंगे। नरेशन वाले कॉलम में जैसा कि आप सब जानते हैं कि इसमें हम ट्रांजैक्शन से रिलेटेड डिटेल लिखते हैं संक्षेप में। संक्षेप में ट्रांजैक्शन से रिलेटेड डिटेल इसमें डालेंगे। नेक्स्ट है हमारा स्कीम कंपोनेंट। कंपोनेंट सेलेक्ट करते समय आपको ध्यान देना है कि जिस कंपोनेंट के लिए हमें पेमेंट करना है उसी कंपोनेंट को हम यहाँ सेलेक्ट कर रहे हैं। देन नेक्स्ट है हमारा एक्सपेंस टाइप। एक्सपेंस टाइप में हमारा दो तरह का होता है, एक रेवेन्यू होता है और एक कैपिटल नेचर का होता है। तो ये हमें जो हम अमाउंट खर्च कर रहे हैं उसको देखकर डिसाइड करेंगे कि हमारा कैपिटल नेचर का है कि रेवेन्यू नेचर का है। देन परसेंटेज में हंड्रेड परसेंट क्लिक करेंगे, हंड्रेड परसेंट इंटर करेंगे और सेव पर क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से एक रो इंसर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा, इसको सेव पर क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप सेव पर क्लिक करते हैं तो यह डाटा आपका सेव हो जाता है और आपके सामने वाउचर नंबर आ जाता है। यहाँ ओके पर आपको क्लिक कर देना है और आगे बढ़ना है। यहाँ आपको यस पर क्लिक कर देना है। Do you want to proceed with pay details, तो यस पर आपको क्लिक कर देना है और आगे बढ़ना है। इंस्ट्रूमेंट टाइप में आपको इंस्ट्रूमेंट टाइप सेलेक्ट करना है और देन यहाँ ऐड वाले बटन पे क्लिक करना है। ऐड पर हम क्लिक करेंगे। Narration for passbook, narration for passbook में हम वो नरेशन लिखते हैं जो कि हमारे पासबुक पर प्रिंट होता है। तो नरेशन लिखते समय हम ध्यान देंगे कि हम ऐसा नरेशन लिखें जो कि पासबुक में प्रिंट होने के बाद हम समझ जाएं कि यह राशि किस पर्पस से खर्च हुई थी। नेक्स्ट है हमारा डिडक्शन डिटेल में, तो चूँकि हमें इस ट्रांजैक्शन में डिडक्शन करना है इसलिए यस पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। डिडक्शन टाइप में हमें डिडक्शन का टाइप सेलेक्ट करना है कि इनकम टैक्स का टीडीएस आपको डिडक्ट करना है कि जीएसटी का टीडीएस डिडक्ट करना है या कोई अदर है। तो सबसे पहले हम इनकम टैक्स का टीडीएस डिडक्ट करने जा रहे हैं, इसलिए हम टीडीएस सेलेक्ट किए। यहाँ पर आपके लिए बेहतर होगा कि परसेंटेज ना डाल करके अमाउंट इंटर करें, क्योंकि यदि आप परसेंटेज डालेंगे तो हो सकता है कि आपका डिडक्शन गलत हो जाए। इसलिए आपके लिए बेहतर होगा कि अमाउंट का कैलकुलेशन करें और देन अमाउंट वाले कॉलम में उसे इंटर करें। तो अमाउंट वाले कॉलम में हम इनकम टैक्स टीडीएस का अमाउंट इंटर करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे परसेंटेज हमारा वन परसेंट से कुछ ज़्यादा दिख रहा है, इसीलिए मैंने आपको बोला था कि परसेंटेज डालने से ज़्यादा बेहतर होगा कि अमाउंट इंटर करें खुद से कैलकुलेट करके। नेक्स्ट ऐड डिडक्शन पर क्लिक करना है और चूंकि हमें जीएसटी टीडीएस भी डिडक्ट करना है इसलिए बारी बारी से जीएसटी ऑन सीजीएसटी और जीएसटी ऑन एसजीएसटी हम करेंगे। तो सबसे पहले टीडीएस ऑन सीजीएसटी सेलेक्ट किए और अमाउंट इंटर करके ऐड डिडक्शन पर क्लिक किए। अब टीडीएस ऑन एसजीएसटी करेंगे।
अमाउंट इंटर करेंगे और ऐड डिडक्शन पर क्लिक करेंगे। सारे डिडक्शन का entry करने के बाद नेक्स्ट हमारा है कंफर्म पे क्लिक करते हैं। कंफर्म पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने ट्रांजैक्शन का पूरा डिटेल इस तरह से आ जाता है। इससे अच्छे से मिला लेना है कि कहीं कोई entry गलत तो नहीं है। यदि सारा सही है तो सबमिट फॉर अप्रूवल का ऑप्शन लेफ्ट हैंड साइड में नीचे आपको दिख रहा होगा, उस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम सबमिट फॉर अप्रूवल पर क्लिक करते हैं, यह हमारा चेकर के एंड पर चला जाता है और चेकर इसको वेरीफाई करते हैं। तो आइए चेकर के लॉगिन से इंटर करके देखते हैं कि चेकर इसे कैसे वेरीफाई करते हैं। तो चेकर लॉगिन करके एक्सपेंडिचर में जाएंगे और मैनेज पर क्लिक करेंगे। मैनेज पर क्लिक करने के बाद उन्हें स्कीम सेलेक्ट करना होता है और सर्च पर क्लिक करना होता है। जैसे ही सर्च पर क्लिक करेंगे तो ऑफिस ऑर्डर या लेटर नंबर के अनुसार उनको सारा दिखाई देगा जो भी अप्रूवल के लिए पेंडिंग है। राइट हैंड साइड में दिखेगा आपको स्कीम नेम के जस्ट बगल में स्टेटस में आपको दिखेगा। यहाँ से आपको अप्रूव कर देना है। नीचे में अप्रूव या रिजेक्ट का ऑप्शन दिख रहा है, इस अप्रूव या रिजेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यदि अप्रूव करना है तो अप्रूव पर क्लिक करेंगे, यदि रिजेक्ट करना है तो रिजेक्ट पे क्लिक करेंगे। उससे पहले रिमार्क्स डालेंगे। चूँकि हम ट्रेनिंग के पर्पस से इस वीडियो में बता रहे हैं इसलिए हम इसे रिजेक्ट कर देंगे। रिमार्क्स डालने के बाद हमने रिजेक्ट पर क्लिक किया। आप अप्रूव पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से पेमेंट एडवाइस आ जाएगा। इसे साइन करना है और बैंक में जमा करा देना है। तो हमारे आज के इस वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।